यह खबर खास और से उन महिलाओं के लिए है जो ट्रेन में सफर करती हैं ट्रेन के टॉयलेट का इस्तिमाल करने से पहले एक बार वहां की अच्छे से जांश्च जरूर कर लें क्यूंकि कुछ ऐसा ही हुआ है मुंबई में जिससे कई महिलाओं की इजरत से खिलवार करने की साजिश का खुलासा दरसल एक पचास साल की महिला की सतर्क्ता के कारण पुलिस ने ट्रेन के टॉयलेट में मोबाई फोन छपा कर महिला यात्रियों का वीडियो बनाने के आरोप में एक व्यक्ति को गिरफतार किया है हैरत की बात टॉयलेट में मोबाइल रखने का आरोपी और कोई नहीं बल्की एक रेलवे कर्मचारी है घड़ना शनिवार को गोरकपुर लोकमायन तिलक टर्मिनस एक्सप्रेस की है एक पचास साल की महिला की सतर्टा से पूरे मामले का खुलासा हुआ ठाने की मानपाड़ा की रहने वाली एक पचास साल की महिला एक कोट की टॉयलेट में गई वहाँ उनकी नजर छपा कर रखे गए मोबाइल फोन पर पड़ी उस समय आरोपी सलीम शेख टॉयलेट के बाहर खड़ा था महिला की शिकायत के बाद आरोपी को गिरफतार कर लिया गया आरोपी सलीम शेख, 31, कल्यान का रहने वाला है और रेलवे में एसी मकैने के और पर कारिरत है अगर वह दोशी पाया गया तो उसे निलंबित किया जा सकता है पीडित महिला की मदद के लिए आयसे यात्रियों ने शेख को पकड़ लिया शुरुआत में उसने यह नहीं माना की फोन उसका था इसके बाद यात्रियों ने गार्ड को सूचना दी जिसके बाद जहां सी कंट्रोल रूप को इस बारे में बताया गया मुबाइल फोन की जाच में जहां सी जी आर्पी को ट्रेन के टॉइलट में फिलमाए गए महिलाओं के कई और विडियो भी मिले जहां सी जी आर्पी के इंस्पेक्टर रवीवार मिश्रा ने बताया महिला की शिकायत के आधार पर हमने उसे गिरफतार कर लिया है उसके खिलाफ IPC की धारा 354 के तहट केस दर्ज किया गया है एक और वरिष्ट अधिकारी ने बताया की करमचारी के ही इस तरह के कृत्यों में शामिल होने की घटना रेलवे के लिए शर्मिंदा करने वाला है